Hello guys, once again welcome back to our channel Jupiter Classes. So guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं crops of India के बारे में। जैसे कि आपने अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे, हम crops of India डिस्कस करने वाले हैं। पूरा इसका कंप्लीट, यानी कि कौन सी क्रॉप कब लगाई जाती है, कौन से सीज़न में लगाई जाती है, कब उसको हार्वेस्ट किया जाता है, ये सब हम इसमें जानेंगे। और जो हमारी इंपॉर्टेंट क्रॉप्स होंगी उनके बारे में जानेंगे कि कौन से स्टेट में ज़्यादा है, जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है गाइस, तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो मैं जिस पीडीएफ से पढ़ा रहा हूँ, जो मैंने प्रिपेयर की है, अगर आप चाहते हैं कि गाइस ये आपके पास हो तो आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। वो तो आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी क्योंकि वहाँ पर आपका नेक्स्ट वीक जो है मॉक टेस्ट होने वाला है, ठीक है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है। तो गाइस वो भी डाउनलोड कीजिए। crops of India के MCQs मैंने आपको करवा दिए हैं, वो भी देख लीजिएगा, ठीक है। पहले ये देख लीजिए, बाद में वो देख लेना, ठीक है। तो पूरी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएंगी, ठीक है। MCQs की, जैसे यहाँ पर स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे कि आपके पास क्या है, ये जैसे कि यहाँ पर MCQs आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। हमारे ये जो इकोनॉमिक्स है वो भी ऑलमोस्ट कंप्लीट, समझो कि वो कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। मैथ्स आपका ऑलमोस्ट कंप्लीट है, एक दो चैप्टर रहे हैं। साइंस आपकी कंप्लीट सर करवा रहे हैं, ठीक है। तो गाइस एंजॉय कीजिए। और जीके मैं खुद कवर करवा रहा हूँ, सुबह मैं आपकी ये क्लास ले रहा हूँ और शाम को नौ बजे मैं आपको एमसीक्यू प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो गाइस अच्छा लगता है जब आप हमारे इस चैनल पर पार्टिसिपेट करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है। तो अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए प्यारे भाइयों बहनों, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का lecture, crops of India. Two thirds of India population जो है, यानी कि दो बटा तीन पॉपुलेशन जो है इंडिया की, वो एग्रीकल्चरल एक्टिविटी से जुड़ी हुई है, ठीक है। और ये प्राइमरी एक्टिविटी है जहां से हमारा फूड ग्रेन्स और रॉ मटेरियल जो होते हैं इंडस्ट्रीज के लिए वो प्रोड्यूस होते हैं। आपको पता है कि हमारे कितनी एक्टिविटीज होती हैं, primary activity, secondary activity and tertiary activity. So guys उनमें से जो हमारी एक मेन एक्टिविटी है वो है प्राइमरी एक्टिविटी, जो सबसे पहले होती है, ठीक है। तो गाइज इस पीडीएफ अगर ये चाहते हैं कि ये पीडीएफ आप लोगों के पास भी हो तो गाइज आप इसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप परचेज करेंगे तो मैं इंस्टेंटली आपको इसका पीडीएफ शेयर कर देता हूं, ठीक है। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है, कहीं पे कोई समझ नहीं आता है, तो ये मेरा नंबर है seven double eight nine double seven double zero one three. आपको कॉल नहीं करनी है, आपको सिर्फ व्हाट्सएप करना है, ठीक है। चलिए, इंडिया जियोग्राफिकली आपको तो पता है कि इंडिया एक बहुत बड़ी क्या है, यहाँ पे कल्चरल डाइवर्सिटी भी है और यहाँ पे हमारी जो कंट्री है वो भी ज्योग्राफिकली भी देखें तो बहुत बड़ी वास्ट है, बहुत ज़्यादा बड़ी है, ठीक है। It is यहाँ पे और कुछ food and non food crops होती हैं जो यहाँ पे कल्टीवेट की जाती हैं। थ्री मेन क्रॉपिंग सीजन हमारे रहते हैं, Rabi crops, kharif crops and zaid crops, ठीक है। तो जानेंगे इन सब क्रॉप्स के बारे में। उससे पहले देखते हैं कि जो क्रॉप्स जो है उनको क्लासीफाई किया गया है फूड क्रॉप्स में और कैश क्रॉप्स में। अब फूड क्रॉप्स कौन सी होती हैं, जैसे कि जिससे हम जिससे हमें खाना मिलता है, जैसे कि राइस हो गया, वीट, माइलेट्स, मेज और पल्सेस, मतलब ये हमारी फूड क्रॉप होती हैं जो अपने खाने में इस्तेमाल करते हैं। अब कैश क्रॉप क्या हो गया, जिनको बेच के हमें पैसा आता है। Sugar cane, oil seeds, horticulture crops, teas, coffee, rubber, cotton, jute. तो गाइस इन सबसे हमें क्या मिलता है, पैसा मिलता है, इसलिए मैंने इन्हें बोलते हैं कैश क्रॉप्स। अब हम जानते हैं यहाँ पर ये हमारा कैशिंग जो, जो क्रॉपिंग सीजन रहेगा, ये टाइम पीरियड हमारा रहेगा, ये क्रॉप्स रहेंगी, ये हमारी स्टेट्स रहेंगी, ठीक है। तो राबी जो क्रॉप है गाइस ये कब सो की जाती है, मतलब इसकी, इसकी बिजाई कब होती है, अक्टूबर टू दिसंबर, ठीक है। अक्टूबर से दिसंबर तक इसकी क्या होती है, बिजाई होती है, ठीक है, याद रखिएगा। अब इसको हार्वेस्ट कब किया जाता है, अप्रैल से जून तक। ये ये डेट्स याद रखिएगा जो कि एग्जाम में पूछी जाती हैं, या आपको अक्टूबर टू नवंबर भी हो तब भी आपको ठीक करना है, ठीक है। अप्रैल टू मई हो तब भी आपको ठीक करना है, यानी कि अप्रैल, अप्रैल के बाद में और ये अक्टूबर के बाद में, ठीक है गाइस। तो राबी क्रॉप्स कौन सी कौन सी होती हैं, wheat, barley, peas, gram, mustard etcetera. ये सब क्या होती हैं हमारे पास, जिन्हें हम सर्दियों की क्रॉप्स बोलते हैं, ठीक है। अगर आप, आपके घर में खेती बाड़ी की जाती है, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी से अगर आप अलाई हो, ठीक है, तो वहां से क्या होगा कि आपको पता होगा कि आपके राबी क्रॉप्स कौन सी कौन सी होती है। सो गाइस कहाँ कहाँ पर इनको लगाया जाता है इन क्रॉप्स को, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, तो वहां पर ये राबी क्रॉप्स जो है गाइस इनको उगाया जाता है। इसके बाद गाइस हमारे पास है खारिफ क्रॉप्स। खारिफ क्रॉप्स क्या होती है, जिनको सो किया जाता है जून जुलाई में, ठीक है। इनमें से एक होती है हमारे पास राइस, एक होती है मेज, असम, वेस्ट बंगाल, ठीक है, वहां पर इनको सो किया जाता है, ठीक है, वहां पर इनको लगाया जाता है और इनको हार्वेस्ट जो किया जाता है वो किया जाता है सितंबर से अक्टूबर में, ठीक है। जो हमने इसका क्रॉपिंग पैटर्न देख लिया, इसको कब लगाया जाता है और कब इसको काटा जाता है। इनमें से ज्वार, बाजरा, तुर, मूंग, उड़द, cotton, jute, groundnut, soybean etcetera, ये सारे के सारे जो क्या हैं गाइज, ये सारी की सारी हमारे पास क्या है, खारिफ क्रॉप्स हैं, हैं। जैसे कि असम में, वेस्ट बंगाल में और जो ओडिशा के कोस्टल रीजन जो हैं वहां पर लगाया जाता है। सबसे पहले पता होना चाहिए आपको कि आपके कोस्टल रीजन्स क्या होते हैं, ठीक है। ये हमारा प्यारा भारत है, ठीक है, छोटा सा नक्शा बना लिया मैंने यहाँ पर। अब जो ये जो यहाँ पर आपको पता है कि अरेबियन सी है, ठीक है, और यहाँ पर पता है आपको कि बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। अब इसके साथ साथ में जो लगने वाले क्या होते हैं, समुंदर के पास में जो लगने वाले जो रीजन होते हैं उन्हें हम बोलते हैं कोस्टल रीजन, ठीक है गाइस। आई होप कि कोस्टल रीजन के बारे में पता लग गया कि कोस्टल रीजन क्या होते हैं। तो वहां पर उसके बाद आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरला एंड महाराष्ट्र, तो यहाँ सब इन सब जगहों पर खारिफ क्रॉप जो है गाइस हमारी वो लगाई जाती है, ठीक है। इसके बाद है हमारी जैद क्रॉप। अब जैद क्रॉप क्या होती है, जो खारिफ क्रॉप के बीच में और राबी क्रॉप के बीच में, ठीक है, खारिफ क्रॉप और राबी क्रॉप के बीच में जो क्रॉप लगाई जाती है उसे हम बोलते हैं गाइस जैद क्रॉप। अब इसको सो किया जाता है मार्च से जुलाई के, ठीक है, सो एंड हार्वेस्टेड, इसको मार्च से जुलाई के बीच में इसको सो भी किया जाता है, उसको हार्वेस्ट भी किया जाता है, ठीक है, यानी कि राबी और खारिफ क्रॉप के बीच में। तो गाइस इसमें हम क्या क्या ग्रो करते हैं। सीजनल फ्रूट्स हम यहाँ पर लगाते हैं, जैसे कि पपीता वगैरह हो गया, आपने वो देखा होगा, और तरबूज वगैरह हम यहाँ पर लगाते हैं, वेजिटेबल्स वगैरह लगाते हैं, फॉडर क्रॉप हम इस सीज़न में ग्रो करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जितने भी हमारे जो नॉर्दर्न और नॉर्थ वेस्टर्न स्टेट हैं वहाँ पर इसको क्या किया जाता है, ग्रो किया जाता है, ठीक है गाइस। अब हम देखते हैं यहाँ पे बारी बारी जो भी हमारी इंपॉर्टेंट क्रॉप्स होंगी उनके बारे में हम यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे। मेजर फूड क्रॉप जो होंगी, पहले देखेंगे हम फूड क्रॉप के बारे में, उसके बाद देखेंगे हम कैश क्रॉप्स के बारे में, ठीक है। देखते हैं आज की वीडियो की लेंथ कहाँ तक रहती है, उसकी उस हिसाब से अपने हम इस वीडियो को कवर करेंगे, ठीक है। राइस सबसे इंपॉर्टेंट है। राइस के लिए जो टेम्परेचर चाहिए गाइस वो चाहिए 22 से 32 डिग्री सेल्सियस के बीच में, और इसको हाई ह्यूमिडिटी की ज़रूरत होती है। और इसको जो रेनफॉल की ज़रूरत होती है गाइस वो होती है 150 से 300 सेंटीमीटर के बीच में इसको रेनफॉल चाहिए। किसको? राइस को। आप सबको पता है, अगर जो खेती बाड़ी से जुड़े हुए उन सबको इस चीज़ के बारे में पता होता है कि कितना इसको टेम्परेचर चाहिए, कितना क्या चाहिए, ठीक है। इसके बाद इसको जो साइल का टाइप चाहिए इसके लिए वो चाहिए deep clay and loamy soil चाहिए इसके लिए, क्ले एंड लोमी साइल चाहिए राइस के लिए। अब जो क्वेश्चन जो आपका बनता है गाइस वो बनता है इस वाले पॉइंट से, ठीक है। टॉप राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट सबसे पहले कौन सी है? वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा राइस बनते हैं, उसके बाद पंजाब में बनते हैं, उत्तर प्रदेश में, उसके बाद आंध्र प्रदेश, उसके बाद बिहार। गाइस ये आपको क्रोनोलॉजिकल आर्डर में पूछे जाते हैं, यानी कि इंक्रीजिंग आर्डर या डिक्रीजिंग आर्डर में आपको पूछे जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले कौन सा है याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा बनते हैं वेस्ट बंगाल में, उससे कम बनते हैं गाइस पंजाब में, उससे कम बनते हैं यूपी में, उससे कम आंध्रा प्रदेश में। गाइस ये आपको याद रखना है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। और ये जो जितने भी हमारे इंडिया, इंडिया के लोग हैं उनका स्टेपल क्रॉप है, यानी कि ज़्यादा इसी, इसी को ही वो यूज़ करते हैं। और गाइस आपसे पूछा जाए कि राइस की कल्टीवेशन में, ठीक है, जो राइस की प्रोडक्शन में इंडिया कौन से नंबर पे आता है, सो गाइस आपको बताना है कि इंडिया राइस की कल्टीवेशन में सेकंड नंबर पे आता है, किसके बाद? चाइना के बाद। सबसे एक नंबर पे कौन आता है? चाइना आता है। और हमारे जैसे कि हमारी आसाम स्टेट हो गई, वेस्ट बंगाल हो गया, उड़ीसा हो गया, तो वहाँ पे जो है ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी याद रखेगा। वहाँ पे तीन टाइप के हमारे जो पैडी हैं, जिन्हीं को धान, जो धान दोगा उधर से आपका चावल निकलेगा ना, तो वहाँ पे तीन किस्म के एक साल में पैडी, वहाँ पे पैडी की क्रॉप उगाई जाती है, वो उनके नाम याद रखेगा, औस, ठीक है, अमन एंड बोरो, आस अमन एंड बोरो, आस अमन बोरो, ठीक है, याद रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसके साथ जो, जो स्कीम्स के जुड़ी हुई हैं वो कौन सी कौन सी है? National food security mission, hybrid rice seed production and राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, ठीक है। ये क्या है, हमारी कुछ गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स हैं जो सपोर्ट करते हैं हमारी राइस की कल्टीवेशन को, ठीक है गाइज। तो अच्छी लग रही है वीडियो गाइस, वीडियो को लाइक करते रहिएगा, जिससे कि हमारी जो हमारा मोटिवेशन होता है वो आपका लाइक ही गाइस रहता है, ठीक है, और आपका शेयर रहता है। वीट वीट जो है, वीट का जो टेम्परेचर चाहिए, यानी कि गुंदम के लिए जो टेम्परेचर चाहिए वो चाहिए टेन से फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस का, यानी कि सोइंग टाइम, यानी कि जब उसको हम बोते हैं, यानी कि जब उसको हम क्या करते हैं, हम उसकी जब बिजाई करते हैं तो उसको चाहिए था टेन से फिफ्टीन डिग्री का इसको टेम्परेचर चाहिए। और जब हम इसको राइप, जब ये पकता है और जब हार्वेस्ट होता है तब चाहिए इसको इक्कीस से छब्बीस डिग्री का टेम्परेचर। याद रखिएगा दस से पंद्रह बिजाई करते वक्त और इक्कीस से छब्बीस का इस क्या चाहिए इसको, उसको टेम्परेचर चाहिए जब ये पक जाती है जब उसको हम हार्वेस्ट करते हैं, ठीक है। और तब इसको अच्छे से सनलाइट भी चाहिए। इसके लिए, इसके लिए जो रेनफॉल की जरूरत पड़ती है वो चाहिए पचहत्तर से सौ सेंटीमीटर। गाइस रेनफॉल कम ही पूछा जाता है, ठीक है। साइल टाइप कौन से चाहिए इसको, well drained fertile loamy and clay soil चाहिए इसको, लोमी एंड क्लेई साइल चाहिए, वेल ड्रेन्ड, यानी कि गंगा सतलुज प्लेन जो है एंड ब्लैक साइल रीजन जो है डेक्कन प्लेट्यू का, वहाँ पे इसके लिए बहुत अच्छा माना जाता है, ठीक है। तो टॉप वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट्स जो है, जो क्वेश्चन बनता है वो है आपका राइस के लिए देखा सबसे ज़्यादा बनता है वेस्ट बंगाल में, ठीक है। उसके बाद बनता है पंजाब में। अब वैसे हम यहाँ पर देखेंगे तो वीट सबसे ज़्यादा बनता है गाइस उत्तर प्रदेश में, उसके बाद पंजाब में, पंजाब यहाँ पर दूसरे नंबर पर अपनी पोजीशन संभाले हुआ है, ठीक है। उसके बाद बनता है मध्य प्रदेश, हरियाणा एंड राजस्थान। और इंडिया भी अगर वीट में भी देखें तो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है चाइना के बाद। और ये second most important cereal crop है और मैन फूड क्रॉप है हमारे नॉर्थ और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया की, ठीक है। साउथ में फुलके ये चपाती वगैरह बहुत ही कम बनते हैं, ठीक है। जब हम गए थे साउथ में कहीं, हमारा टूर था, वहाँ पर ये चपाती वगैरह का तो कोई रिवाज ही नहीं है, ठीक है। सक्सेस ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन, जो ग्रीन रेवोल्यूशन का जो सक्सेस यहाँ पर हुआ, ठीक है, उसने सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर कंट्रीब्यूट किया राबी क्रॉप में, स्पेशली वीट के लिए कंट्रीब्यूट किया है, ठीक है। यानी कि वीट को बहुत ज़्यादा, यानी कि वीट की जो हमारी फसल है उसको बहुत ज़्यादा फायदा हुआ था हमारे ग्रीन रेवोल्यूशन के उससे। अब इसके लिए जो कुछ स्कीम जो गवर्नमेंट की है जो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसको भी देखिएगा कि macro management mode of agriculture, national food security mission, Rashtriya Krishi Vikas Yojana, ये क्या है, ये कुछ स्कीम जो है जो जुड़ी हुई हैं, कुछ इनिशिएटिव हैं गवर्नमेंट के जो जुड़े हुए हैं वीट कल्टीवेशन से, ठीक है। उसके बाद माइलेट यानी कि जो न्यूट्री सीरियल्स होते हैं हमारे पास, इसको टेम्परेचर चाहिएगा इस हमारे पास कितना, सताईस से बत्तीस डिग्री का टेम्परेचर चाहिए इसको, कितना चाहिए, सत्ताईस से बत्तीस डिग्री के बीच में इसको टेम्परेचर चाहिए। इसको रेनफॉल की जो ज़रूरत पड़ती है वो पड़ती है इसको पचास से सौ सेंटीमीटर के बीच में। इसका जो सॉइल टाइप है, ठीक है, can be grown in inferior alluvial, यानी कि ये कोई भी इंफीरियर, इंफीरियर एलुवियल या लोमी सॉइल है, क्योंकि इसको they are less sensitive to soil deficiency, यानी कि इनको सॉइल डेफिशिएंसी से कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब यहाँ पे इसमें कुछ हमारे पास क्रॉप्स हैं, जैसे कि ज्वार, बाजरा एंड रागी।
ज्वार, बाजरा एंड रागी। तो गाइस ज्वार क्या है? Rain fed crop grown in the moist area, यानी कि जो हमारे मॉइस्ट एरियाज रहते हैं, ठीक है, जहाँ पे हमारे को इरिगेशन की कम जरूरत पड़ती है वहाँ पे हम ज्वार को लगाते हैं। उसके बाद बाजरा के लिए हमें जरूरत पड़ती है सैंडी साइल की और शैलो ब्लैक साइल की। रागी के लिए हमें जरूरत पड़ती है रेड साइल की, black, sandy, loamy and shallow black soil, यानी कि जो हमारे ड्राई रीजन है वहां पर हम रागी को लगाते हैं, ठीक है गाइस। तो अब आपसे पूछा अगर जाए कि टॉप माइलेट जो आपके पास प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं उनमें सबसे टॉप नंबर पे कौन सी आती है? सो गाइस जो माइलेट प्रोड्यूसिंग जो टॉप स्टेट आती है वो आती है हमारे पास राजस्थान। उसके बाद क्योंकि हमने यहाँ पर क्या बोला कि ड्राई रीजन में भी यहाँ पर आती है और जहाँ पे कम इरिगेशन की ज़रूरत हो वहाँ पर हम इसको लगा सकते हैं। जैसे कि राजस्थान टॉप नंबर पे आती है, कर्नाटका, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश एंड उत्तर प्रदेश में इस तरह से इनका क्या रहता है, इनका इनका रहता है सीक्वेंस ज़्यादा से कम की तरफ। अब ज्वार सबसे ज़्यादा कहाँ बनता है? महाराष्ट्र में बनता है, इतना याद रखिएगा। बाजरा सबसे ज़्यादा कहाँ बनता है? राजस्थान में बनता है, ठीक है, क्योंकि इसको सैंडी साइल की जरूरत होती है। सब पर पता है आपको कि राजस्थान में क्या है, बहुत ज़्यादा सैंडी साइल है, वहाँ पर इसकी ज़्यादा खेती बाड़ी की जाती है। तो इनको हम कोर्स ग्रैन भी बोलते हैं, क्योंकि इनकी और इनकी क्या होती है, इनकी हाई न्यूट्रिशन वैल्यू होती है। जो आपके माइलेट होते हैं ना, इनकी बहुत ज़्यादा हाई न्यूट्रिशन वैल्यू होती है। और रागी जो है, याद, याद रखिएगा, रागी जो है is very rich in iron, calcium. रागी जो है बहुत ही इसमें ज़्यादा आयरन होता है, कैल्शियम होता है और बाकी जितने भी माइक्रो न्यूट्रिएंट और रफेज होते हैं वो रागी में होते हैं, ठीक है। इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, इनकी हाई न्यूट्रिशन वैल्यू होती है और इनको कोर्स ग्रैन भी बोला जाता है, ठीक है। ज्वार जो है यहाँ पे third most important food crop है, ठीक है गाइस, याद रखिएगा ज्वार जो है third most important food crop है विद रिस्पेक्ट टू, अगर हम एरिया के हिसाब से देखें और प्रोडक्शन के हिसाब से देखें तो तीसरे नंबर पे हमारे पास ज्वार आती है, ठीक है। उसके बाद इसका कोई जो, जो स्कीम जुड़ी है वो है गाइस हमारे पास national agricultural insurance scheme, initiative and for nutritional security through intensive millet promotions. ये कुछ एग्जांपल्स हैं जो कि गवर्नमेंट की एफर्ट यहाँ पे माइलेट की प्रोडक्शन के लिए, सपोर्ट के लिए यहाँ पर इनिशिएटिव लाए गए हैं। उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर मेज क्रॉप की, जो गाइस मेज जो है, जो मक्का होता है आपका, ठीक है, जो मक्की होती है इसको टेम्परेचर चाहिए 21 से 27 डिग्री सेल्सियस का, इसको रेनफॉल चाहिए, इसको हाई रेनफॉल चाहिए मक्की को, क्योंकि ये पहाड़ी इलाके में बनती है, जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ पर तो मक्की बिल्कुल भी नहीं बनती है, क्योंकि ये पहाड़ी इलाका नहीं है। साइल टाइप जो है ये ओल्ड एलुवियल साइल है, ठीक है। और जो टॉप मेज प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं हमारे पास वो है जैसे हमारे पास कर्नाटका, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना, ठीक है। और अगर आपको पूछा जाए, आपसे क्वेश्चन अगर आपका बने कि मेज जो है वर्ल्ड पे कितने नंबर पे हम, मतलब कि मेज की प्रोडक्शन में वर्ल्ड कितने नंबर, वर्ल्ड में इंडिया कितने नंबर पर आता है, तो गाइस याद रखना कि सातवें नंबर पर आता है, ठीक है। कितने नंबर पर आता है? सातवें नंबर पर आता है, ठीक है। इसको हम फूड एंड फॉडर दो, दोनों की दो, दोनों तरह यूज करते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें जो मॉडर्न इनपुट, जैसे कि हमारे पास हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स आते हैं, ठीक है, फर्टिलाइजर हो गया, इरिगेशन हो गया, इसने यहाँ पर जो मेज की प्रोडक्शन है उसमें बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी की है, ठीक है। टेक्नोलॉजी मिशन ऑन मेज, अब यहाँ पे याद रखना टेक्नोलॉजी मिशन ऑन मेज सिर्फ एक गवर्नमेंट का ऐसा इनिशिएटिव है जो मेज के लिए, मक्की के लिए चलाया जाता है, ठीक है। अब इसके बारे में, इसके बाद हम बात करते हैं पल्सेस के बारे में। पल्सेस क्या होती हैं? जो कि दालें होती हैं, इसको टेम्परेचर की जरूरत पड़ती है बिटवीन 20 से 27 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, यानी कि 20 से 27 डिग्री का इसको टेम्परेचर चाहिए। उसके जो बारिश चाहिए 25 से 60 सेंटीमीटर की इसको बारिश चाहिए। और ये, ये बनता है सैंडी लोमी साइल में, जो आपकी सैंडी लोमी साइल है वहां पर ये आपके, आपके पास ये बनती है, ठीक है। अभी इसकी जो हम टॉप प्रोड्यूसिंग अगर स्टेट्स देखें, यानी कि इसको ज़्यादा कौन प्रोड्यूस करता है, तो गाइस मध्य प्रदेश टॉप पे इसको करती है, उसके बाद राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, जो कि आपको याद रखना ही रखना है किसी भी हालत में, ठीक है गाइस, किसी भी हालत में आपको इसको याद रखना ही पड़ेगा, तब तक कोई चारा ही नहीं है। तो इसके बाद आगे देखिए, और इंडिया जो है पल्सेस का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर भी है और कंज्यूमर भी है इस पूरी दुनिया में, ठीक है। और पल्सेस जो है आपको पता है कि मेजर सोर्स ऑफ जो आपकी प्रोटीन रहती है, जो आपका एक न्यूट-, जो आपका एक न्यूट्रिएंट है, उसमें एक क्या है, एक मेजर सोर्स रहता है प्रोटीन का, जो हमारी वेजिटेरियन डाइट है उसका एक मेजर सोर्स रहती है हमारी पल्सेस। तो बहुत सारी पल्सेस हमारे इंडिया में उगाई जाती है, जैसे कि हमारा तुर हो गया, तुर यानी कि अरहर, उड़द, मूंग, मसूर, पीस एंड ग्राम, ये सब हमारे इस इंडिया में, हमारे भारत में उगाए जाते हैं, ठीक है। बीइंग लेग्यूमिनस क्रॉप, जो हमारे लेग्यूमिनस क्रॉप्स होने के, होने के साथ साथ जितनी भी क्रॉप्स हैं अरहर के अलावा, वो हमारी सॉइल की फर्टिलिटी को क्या करती हैं, रिस्टोर करने में क्या करती हैं, मदद करती हैं। कैसे? By nitrogen fix from the air, air से वो नाइट्रोजन को यहाँ पे फिक्स करती हैं, ठीक है guys. Therefore these are most mostly grown in rotation with other crop, इसलिए इनको यहाँ पर मोस्टली ग्रो किया जाता है बाकी क्रॉप्स के रोटेशन में। अब कुछ स्कीम जो है जो इसके साथ जुड़ी हुई है, national food security mission for pulses, pulses development scheme and technological mission on pulses, ये कुछ गवर्नमेंट के ऐसे प्लान है जो इसकी पल्सेस के प्रोडक्शन के लिए यहाँ पर सपोर्ट करते हैं। सो गाइस आज का हमारा वीडियो इतना ही रहेगा, क्योंकि आज हमने इसमें इतनी बात की कि हमारे जो मेजर फूड क्रॉप हैं वो कौन सी कौन सी है। कल इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मेजर हमारे जो कैश क्रॉप्स हैं वो कौन से, हमारे पास शुगर कैन हो गया, ठीक है, उसके बाद हमारे पास ये ऑयल सीड्स, जो भी गाइज हमारा इंपॉर्टेंट है वो हम कल की वीडियो में कवर करेंगे। सो गाइज अगर आप चाहते हैं कि ये वाला पीडीएफ आपके पास भी हो, आपके हाथ में हो, आप पढ़ रहे हो इसको देख के, सो गाइज आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, वहां पर आप तो फ्री टेस्ट भी, फ्री टेस्ट भी दीजिए और साथ में क्या करिए आप, आप ये भी परचेज कर सकते हैं। इसकी मात्र कीमत है एक सौ उनचास रुपये, ठीक है गाइज। तो वीडियो यहाँ पर खत्म करते हैं गाइज, तो मिलते हैं अगले वाली वीडियो में, उसमें हम बात करेंगे जो हमारी कैश क्रॉप है उनके बारे में। तो guys thank you, God bless you all, जय हिंद।